सभी को नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel come with nature पे। और भाई ये देखो ड्रैगन फ्रूट का प्लांट है मेरा और उसकी क्या हालत हो गई है, क्योंकि जो इसकी हालत जो ख़राब हो रही है उसका होने का ये कारण है कि जहाँ पे ये प्लांट है वहाँ पे अब कोई रहता नहीं है और इसमें पानी भी पिछले दो महीनों से इसमें पानी नहीं डला और पूरे दिन धूप में रखा रहा। मतलब यहाँ से मॉर्निंग की जो सनलाइट होती है सुबह उठते ही, जैसे सूरज उगते ही और तीन तीन बजे तक की धूप रहती है इसमें। तो ये मान के चलिए बिना पानी के और लगभग आठ नौ घंटे की जब डायरेक्ट धूप मिलती है पौधे की तो क्या हालत हो जाती है, और जब टेम्परेचर फोर्टी फाइव के आसपास हो तब। तो मेरा जो प्लांट है ये सारा तो नहीं, लेकिन मोस्टली ख़राब हो रहा है। और चलो मैं इसे थोड़ा सेव करने की कोशिश करती हूँ। अगर आपका भी प्लांट इस तरह से ख़राब हो रहा है तो आप उसे किस तरह से सेव कर सकते हो। बस यही है इस वीडियो में। और आज इस प्लांट को देख के थोड़ा मन भी उदास हो रहा था, क्योंकि प्लांट जैसे हम अच्छे से बूढ़े पूरे चाव के साथ लगाते हैं और उसकी केयर भी अच्छे से करते हैं, लेकिन किसी कारण एक दो प्लांट ऐसे हो जाते हैं कि जिनकी हम केयर नहीं कर पाते। जैसे अब मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ पे इस प्लांट को नहीं ला पा रही हूँ और ये वहीं रखा है, तो उस वजह से क्या होता है कि जब कोई प्लांट ख़राब होता है तो दुख तो होता ही है। मुझे बहुत दुख हो रहा है क्योंकि मेरा काफ़ी हेल्दी प्लांट था और ये मैंने Cutting से ही ग्रो किया हुआ है इसका, जैसे कटिंग्स जो लगाई थी इसे रिपोर्ट नहीं कर पाई मैं, क्योंकि मैं सोच रही थी जब जुलाई या अगस्त में जब अच्छी सी बारिश यानी मानसून का जब टाइम आएगा तब मैं इस प्लांट को रिपोर्ट करूँगी, लेकिन उससे पहले ही जैसे इसकी हालत अब मैं जैसे गई तब मैंने देखा तो ये तो बहुत ख़राब हो गया था। फिर मैंने कहा चलो इसको किसी तरह से सेव करते हैं और जो प्लांट ठीक ठाक है उसको या फिर जो कटिंग्स लगा के हम इस प्लांट को बचा लेते हैं तो हमारे पास प्लांट बन जाएंगे। देखते हैं इसमें क्या कुछ निकलता है, प्लांट है सेफ या फिर हमें Cutting ही लगानी पड़ेगी। इजीली लग जाती है Cutting तो इसकी, और किसी भी टाइम लगाओगे आप Cutting लग जाएगी। लेकिन प्लांट जो मेरा है वो तो मतलब एट्टी परसेंट तो ख़राब हो रहा है, लेकिन चलो इसे देखते हैं क्या कुछ है इस पर और इसको किस तरह से हम सेव कर सकते हैं बचे हुए पार्ट को। तो सबसे पहले तो जो इसकी ये सूखी हुई है ये ब्रांचें, ये हमें कट कर देनी है। और उसके लिए हमें किसी भी चीज़ से कट करें, चाहे स्केटियर हो या कैंची हो, मैं अभी कैंची यूज़ कर रही हूँ तो मैंने इसे सैनिटाइज़ किया है। आप भी कोई भी इंस्ट्रूमेंट जिससे कट करो उसे सैनिटाइज़ ज़रूर कर लेना, क्योंकि इसमें फंगस की प्रॉब्लम, एक तो ये पहले ही सारा ख़राब है, ऊपर से जहाँ से कट करेंगे जो Cutting वगैरह बचती है उसमें फंगस लग गया तो फिर सारा ही प्लांट जाता रहेगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ी स्पीड बढ़ा देती हूँ और ताकि वीडियो काफ़ी लंबी ना हो। तो ऐसी सभी टहनियों को कट कर देना है जो ख़राब हो रही है, सूख रही हैं या किसी तरह का कोई फंगस लग रहा है उससे बिल्कुल सूख रही हैं। कुछ एक कटिंग ऐसी है जैसे नीचे जड़ों की तरफ से आ, आ रहा है पोर्शन वो ठीक है और ऊपर से भी ठीक है, लेकिन बीच से ख़राब हो रही है तो वो वाला हिस्सा हमें बिल्कुल कट कर देना है। ऊपर वाला हिस्सा हम अगर ठीक है तो कटिंग एज ए कटिंग ले लेंगे उसको और नीचे वाला हम एज इट इज़ रहने देंगे ताकि हमारा जो प्लांट है उसमें नीचे से अच्छे से ग्रोथ होए। तो मैं भी इस प्लांट की अच्छे से कटाई छटाई यही कर रही हूँ, जो ख़राब ब्रांचें हैं उनको निकाल रही हूँ और जो ठीक ठाक लग रही है उनको छोड़ देती हूँ। और इस तरह से आपने भी करना है, अगर कोई प्लांट ख़राब हो रहा है ना तो पहले तो उसकी जो ख़राब ब्रांचें हैं वो सारी निकाल लेनी है और जो अच्छी ब्रांचें हैं वो इसी में छोड़ देनी है। तो इस तरह से हम अपने प्लांट को थोड़ा सेव कर सकते हैं। और दूसरा क्या है कि जैसे मैंने इस प्लांट की छटनी कर दी है, जो ख़राब वाला हिस्सा था उसमें मुझे ये दो या तीन प्लांट है ये मेरे सेफ़ हैं, क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारी कटिंग लगा रखी थी। कई बार वैसे भी ख़राब हो जाते हैं ना प्लांट, या फिर एक आधी कटिंग टूट भी जाती थी तो मैं इसमें दोबारा से लगा देती थी जहाँ पे थोड़ी जगह दिखती थी। और कुछ एक ब्रांचें, जैसे एक ही प्लांट है उसमें कई सारी ब्रांचें हैं तो हमें एक प्लांट पे दो ही ब्रांचें रखनी है, ज़्यादा भी ब्रांचें नहीं रखनी क्योंकि उससे फिर प्लांट हेल्दी नहीं बनता। अगर हमें दो एक प्लांट पे दो ब्रांचें लेके चलते हैं तो ठीक रहता है, आगे जब फ्रूटिंग होएगी वो सही होगी। और अभी तो वैसे ही प्लांट की थोड़ी हालत ख़राब हो रही है और जो सूखा हुआ पार्ट है वो मैंने लगभग सभी अलग कर दिया है, थोड़ा बहुत रह रहा है उसको भी हम करते रहेंगे। और इसमें एक दो छोटी छोटी ब्रांचें निकल रही थी, मैंने वो भी हटा दी थी क्योंकि ये प्लांट मेरे ठीक ठाक है। अब बचते हैं ये इस तरह के हिस्से, तो यहाँ पे हम इसकी कटिंग लगा सकते हैं जो ठीक प्लांट है, यानी जो हेल्दी प्लांट है। हेल्दी का मतलब है कि जैसे जिसमें थोड़ी बहुत जान है, उसकी पहचान के लिए क्या करेंगे, जैसे एक तो बिल्कुल सूखा हुआ पोर्शन होता है, मतलब जैसे आधा सूखने लग जाता है प्लांट या कटिंग लगा लो, तो ये जैसे कटिंग्स ही grow as a cutting grow कर सकते हैं बचे हुए प्लांट को हम। तो ये जब ये देखो ये इसमें थोड़ा यूँ लग रहा है ना कि हाँ इसमें मॉइस्चर बना हुआ है, वो कटिंग लग जाएंगी और जो सूखी हुई टहनियाँ हैं या सूखी ब्रांचें हैं वो नहीं लगेंगी। तो इनको हम एज ए कटिंग लगा सकते हैं। जो बचे हुए ठीक ठाक हैं, जिनमें थोड़ा मॉइस्चर है, जो येलो नहीं हो रही, ये मैं लगा रही हूँ, इस तरह की ब्रांचें हैं, ये कटिंग के तौर पे लग जाएंगी। हालांकि मेरा प्लांट है वो काफ़ी ख़राब हो गया है, बहुत पीछे चला जाएगा ये, क्योंकि अच्छा हेल्दी प्लांट था और अब दोबारा से इसे रिकवर करना पड़ेगा। और जब हम कोई कटिंग लगाते हैं तो पानी तो डालते हैं, इसमें तो वैसे ही पानी की कमी हो रही थी तो मैं इसमें भर भर के पानी दूंगी, यानी इतना पानी देना है कि ड्रेनेज होल से पानी बाहर आ जाए। और अब की बार भी मैं इसे ले तो नहीं जा पाऊँगी, मतलब ये रखा यहीं रहेगा, लेकिन मैं इसे शेड में रख दूँगी। तो आप भी अगर कटिंग लगाते हो तो उसे शेड में रखिए जब तक उसमें नई ग्रोथ ना स्टार्ट हो जाए। और इसका जो सोयल मीडिया है वो प्रॉपर वेल ड्रेन लेना है, बिल्कुल जैसे पानी डाले और वो एक्स्ट्रा पानी निकल जाए, इसमें रुकना नहीं चाहिए पानी, नहीं तो ख़राब हो जाएगा प्लांट भी और कटिंग भी। इसके अलावा नेक्स्ट टाइम इसमें पानी तब देना है जब ऊपर की सोयल है वो सूखने लगे। मतलब हमारी जब तक कटिंग लग नहीं जाती तब तक हमें इसमें हल्का सा मॉइस्चर रखना है और इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना। जब कटिंग अच्छे से चल जाएगी तब हम इसे डायरेक्ट सनलाइट में भी रख सकते हैं। तो इस तरह से हम अपने इस ख़राब हुए प्लांट को बचा सकते हैं। अगर आपका भी प्लांट ख़राब हो रहा है तो आप इस तरीके से उसे सेव करें। Thank you.